साबिर अली एक एथलीट थे, जिन्होंने डेकाथलॉन में 10 स्वर्ण पदक जीते, जिसमें 1981 में टोक्यो, जापान में आयोजित एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप शामिल थी। उन्होंने काठमांडू और ढाका में आयोजित दक्षिण एशियाई एथलेटिक्स मीट में दो रजत पदक जीते, उन्हें अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उन्होंने एनएनआईएस स्पोर्ट्स से बातचीत में कहा कि स्प्रिंटर हिमा दास एक जबरदस्त फाइटर और छोटे बच्चों के लिए प्रेरणास्रोत हैं।
मेरा विचार है, पहले तो मैं कहूँगा कि Hima Das she is a fighter, great fighter, और जैसे वो कंपटीशन में कम्पीट करती है तो एक वॉरियर की तरह कम्पीट करती है। उसको ये नहीं है कि कोई जर्मनी का है, इंग्लैंड का है, अमेरिकन के पार्टिसिपेट कर रहा है, उसको उससे कुछ लेना देना नहीं। उसकी परफॉर्मेंस वो अपनी परफॉर्मेंस के लिए ऑल आउट जाती है। तो उसका जो ये मेडल उसने जीते हैं अप्रिशिएबल है, लेकिन क्योंकि टाइमिंग अपना बेस्ट नहीं कर पाई है तो उसके लिए उसे थोड़ा अभी उसको बहुत मेहनत करना है और उसके इम्प्रूवमेंट के चांसेस बहुत हैं। gold में 400 मीटर जो है उसका मेन इवेंट है और मेन इवेंट में जब आदमी परफॉर्म करता है तो सेटिस्फेक्शन तो होता है, लेकिन वो टाइमिंग थोड़ा बेस्ट टाइमिंग नहीं है। तो बेस्ट टाइमिंग को देखते हुए उसको थोड़ा सा अपने माइंड में खुद ही रहता है कि मेरे को इम्प्रूव करना है, मेरे को अपना टाइमिंग बेस्ट करना है, तो उसके लिए उसको थोड़ा कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। बहुत अच्छा प्रभाव पड़ता है, क्योंकि इंडिया में लगता है ना कि बाहर जाएंगे तो कोई अमेरिकन होगा, जर्मन होगा, उनके सामने हम कम्पीट नहीं कर पाएंगे। जब देखेंगे कि हमारे देश की लड़की बाहर जाकर मेडल ले रही है तो उनको काफ़ी अच्छा उनके माइंड में रहेगा कि हाँ, हम भी कम्पीट कर सकते हैं, हम मेडल ले सकते हैं। उसका बहुत अच्छा असर पड़ेगा। नहीं, बहुत प्रेरित करेगा। बैक पेन तो किसी भी इवेंट में हो तो वो प्रॉब्लम करता है और परफॉर्मेंस भी वो ऑल आउट नहीं अपनी परफॉर्मेंस दे पाता है। तो उसके लिए मोटिवेट इसलिए करे क्योंकि उसको रिकवरी होगी, उसके माइंड में रहेगा कि मैं पहले मेरे को चोट लगा था और मैंने ऐसे परफॉर्म किया था और अब मैं ठीक हूँ तो मैं उसके अच्छे परफॉर्म कर सकती हूँ। तो उसके दिमाग में हमेशा रहेगा कि मेरे को अब रिकवरी करके और पहले से बेटर करना है। नहीं, देखिए उसका तो मैंने बताया, अब आप ही बता रहे हैं कि उसको थोड़ा चोट लगी थी, तो हिमा दास तो रिकवरी करने के बाद बेस्ट करेगी, अपना टाइम बेस्ट करेगी, इस साल ही कर जाएगी। और जो दूती चंद है, दूती चंद पहले से ही काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है और अभी भी वो सीजन बेस्ट हुआ नहीं, अभी उसने वो वर्ल्ड ओलंपिक वर्ल्ड यूनिवर्सिटी में gold जीता है। ये एक हिस्ट्री है, ये आज तक नहीं हुआ है कि कोई हंड्रेड मीटर में पीटी उषा भी हुई है लेकिन वो gold नहीं जीत पाई थी। इसका टाइम ही बहुत अच्छा टाइम है, पीटी उषा से भी अच्छा टाइम है इसका। तो इसको ये अभी आगे इम्प्रूवमेंट का भी और इसका चांस है। तो दोनों लड़कियां बहुत ही अच्छी हैं देश के लिए, आगे प्रॉस्पेक्ट है, बहुत मेडल जीतने का बहुत आशा है इन पे। नहीं, himadas का तो अभी पता नहीं है फाइनल क्वालिफिकेशन राउंड के कब है या कब उसका अभी चांस है कि नहीं है। अगर चांस होगा तो क्योंकि वो क्वालिफाई कर सकती है, उसमें पोटेंशियल है, तो वो अगर फिट हुई या उसका पीक रहा तो वो क्वालिफाई कर जाएगी। मेरे विचार में तो उनको 400 मीटर पे ही फोकस रखना चाहिए, 200 मीटर पे नहीं करना चाहिए। 400 मीटर बेस्ट इवेंट है, बड़ा कॉन्फिडेंस है उसको उस रेस के, और उसी को उसको उसी में पार्टिसिपेट करना चाहिए। नहीं, ओलंपिक में उसने किया था 50 पॉइंट समथिंग तो कर चुकी है वो, और उसको रिपीट करने के लिए उसको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, वो इसी साल ही उसको रिपीट भी कर जाएगी। ये करेजियस एथलीट ही ऐसा कर सकता है जो चोट लगने के बाद और एक टॉप लेवल पे compete करे, वो एक खिलाड़ी, एक अच्छे खिलाड़ी की पहचान होती है। जो ये फाइटर जो क्वालिटीज़ के एथलीट हैं, चाहे ये दूती चंद हो चाहे हिमा दास हो, ये फाइटर एथलीट्स हैं, तो ये बहुत अच्छा पार्टिसिपेट कर रहे हैं और अच्छा करेंगे।